हेलो स्टूडेंट्स, आज आप लोगों का चलेगा incomestatement, जिसके बारे में बच्चे काफी ज्यादा डिमांड कर रहे थे सर कि बैलेंस शीट का कॉन्सेप्ट हमारा काफी क्लियर हो चुका है और हमारा एग्जाम जल्द ही स्टार्ट होने वाले हैं, तो incomestatement पे वीडियो लेके आ जाइए। तो incomestatement की पहली प्रैक्टिकल टॉपिक चलेगी S Y B com class same lecture number आप देखोगे ट्वेंटी, बीच में कुछ लेक्चर्स मिसिंग देखेंगे, उसका रीजन मैं पहले ही बता चुका, काफी बच्चों की डिमांड थी सर कम लेक्चर्स ही अभी लेके आइए, बट हमारा एग्जाम नज़दीक है, means next week I think, uh, मुझे लगता है कि भाई अगले मंथ में फर्स्ट वीक में ऑलमोस्ट मुझे लगता है काफ़ी कॉलेज में एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो इसीलिए उनको ध्यान में थोड़ा देखते हुए लेक्चर्स में थोड़ा सा गैप आपको दिखेगा, बट कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको प्रैक्टिस करा के दे रहा हूँ। trendanalysis incomestatement का पहला प्रैक्टिकल है, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना, बहुत सिंपल सा टॉपिक है, बहुत सिंपल टॉपिक है, तो बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करना। जैसा मैं स्टार्टिंग से बोला था आपका बैलेंस शीट के वाले कॉन्सेप्ट में ना, वही सेम चीज़ें, वही सेम चीज़ें मैं यहाँ पे भी बोलूँगा कि इसमें फॉर्मेट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर्मेट समझ लो भाई, बाकी तो अमाउंट पुट अप करने का काम है, अमाउंट को लिखने का काम हमारा होता है, और फॉर्मेट को रटना नहीं है भाई, समझना है। और मैं बोलता हूँ देखो ना, सिंपल सा, अगर बारहवीं क्लास में या इससे पहले पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट अगर आपने पढ़ा है तो पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट में ट्रेडिंग अकाउंट आप बनाते थे सर, बिल्कुल बनाते थे। तो ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में क्या लिखते थे आप? ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में आप क्या लिखते थे सर? लिखा जाता था, ध्यान रखना वहां पे, वहां पे पहले तो ये हो जाएगा नंबर वन, वहां पे लिखा जाता था सेल्स और माइनस रिटर्न करते थे, बट सर रिटर्न तो यहाँ पे कुछ ऐसा है नहीं, क्वेश्चन में सिर्फ सेल्स लिखा है तो सेल्स लिख दिया। सेल्स में से, सेल्स में से माइनस कर दूंगा, माइनस आप करते थे डेबिट साइड का बैलेंस, डेबिट साइड का बैलेंस बोले तो आप लिखते थे opening stock, purchase, purchase return, फिर तो कैरेज, कैरेज इनवर्ड, फ्रेट, फ्रेट, ऐसा समथिंग, मींस बहुत सारे एक्सपेंसेस। तो इसमें बहुत सारे एक्सपेंसेस नाम अभी याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उस कंप्लीट जो आपके एक्सपेंसेस थे उसको नाम दिया गया भाई कॉस्ट ऑफ सेल्स। तो इसका मतलब है सर सीधा कॉस्ट ऑफ सेल्स माइनस कर दूंगा, कॉस्ट ऑफ सेल्स। मैंने सिंपल लॉजिक बताया भाई कि ट्रेडिंग के डेबिट साइड के जितने भी एक्सपेंसेस हैं कॉस्ट ऑफ सेल्स के नाम से जाने जाएंगे, और ये जब इसको आप माइनस करते हो तो थर्ड पे आपको मिल जाता था ग्रॉस प्रॉफिट। क्या मिल जाएगा आपको? ग्रॉस प्रॉफिट का कॉन्सेप्ट निकल के आएगा। कोई दिक्कत यहां तक किसी बच्चे को नहीं। फिर शिफ्ट हो जाओ पीएनएल वाले एक्सपेंस पे। पीएनएल के डेबिट वाले पार्ट के बारे में जरा सा बात करूं, क्या कहते हैं सर, वहां पे बहुत सारे खर्चे हमारे आते थे, जैसे ऑडिट फीस, ऑफिस का रेंट होता था, डेप्रिसिएशन होता था, सेलिंग एंड, uh, डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड बहुत सारे खर्चे आते थे, जैसे कैरेज आउटवर्ड हो गया, डिस्काउंट हो गए, कमीशन हो गए, मतलब इस तरीके से काफ़ी खर्चे थे। तो मैंने बोला उस खर्चे को भाई सही वे में, मतलब तीन पार्ट में अरेंज करना होता, क्योंकि वर्टिकल फॉर्मेट बोलता भाई पीएनएल के एक्सपेंसेस को हम तीन पार्ट में लेके चलते हैं, और जिसको पहले तो नाम बोला जाता है, जिसको पहले आप एक हेडिंग दोगे, क्या हेडिंग दोगे भाई, फोर्थ नंबर पे ध्यान से समझो आप, फोर्थ नंबर पे आपका ये टॉपिक को मतलब बोला जाता है ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ध्यान से देखो आप, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, और इसको आप कर देना अंडरलाइन, क्योंकि इसके अंडर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस के अंदर तीन पार्ट हमारे निकल के आते हैं। पहला पार्ट ऑफिस एक्सपेंसेस, पहला पार्ट ऑफिस एक्सपेंसेस, या फिर उसका दूसरा नाम है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस। आगे के सम्स में दिखेगा तो देखो ना, ऑफिस एक्सपेंसेस दिया कि नहीं दिया, बिल्कुल दिया है सर, तो आप यहां पे लिख दो ना भाई ऑफिस एक्सपेंसेस, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम। पहला हो गया ऑफिस एक्सपेंसेस, मैंने बोला B part selling and distribution expenses दिया है क्या, देखो ना सेलिंग एक्सपेंसेस वर्ड लिखा है, तो मैंने बोला वो भी लिख दो सेलिंग एक्सपेंसेस। नेक्स्ट होता था फाइनेंशियल एक्सपेंसेस। फाइनेंशियल एक्सपेंसेस तो क्वेश्चन में दिया नहीं है, डेबिट में देखो दिया नहीं है ना, तो मत लिखो, जब नहीं दिया तो नहीं लिखना है। और देखो ना ये दो ही दिया है ना, तीन नहीं दिया दो दिया, तो दोनों का टोटल कर लेता था तो आ जाता था आपको टोटल, ध्यान से देखो फॉर्मेट, टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आ जाएगा। कोई दिक्कत भाई, दोनों का टोटल क्या, टोटल आ गया। और देखो इधर पे ये आपका जो जीपी है, ग्रॉस प्रॉफिट है भाई, ग्रॉस प्रॉफिट से आप जब माइनस करोगे टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस तो अपने को मिल जाएगा भाई, हमें मिलेगा सर पॉइंट नंबर सिक्स, जिसको बोलते हैं भाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट। क्या बोलते हैं, ध्यान दो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। और ये कैसे मिला जरा इसके बारे में बात करो भाई, third minus fifth, third minus fifth. किसी बच्चों को कोई दिक्कत है सर ये जीपी कैसे मिला, तो भाई वन माइनस टू, अदरवाइज यहाँ पे लेस लिख दो, बात तो वही है भाई, या तो साइड में लिखो या तो इधर मीन्स आगे लिख दिया करो लेस। ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बाद जरा सम पे नजर देखते हैं भाई, टैक्स ही दिया, बाकी और कुछ दिया नहीं। कॉस्ट ऑफ सेल्स का यूज हो चुका, ऑफिस एक्सपेंसेस का यूज हो चुका, सेलिंग का हो चुका, means non operating profit, non operating expenses, income, कोई कुछ ऐसी बातें ही नहीं की है, सीधा टैक्स के बारे में बोला है, तो ज्यादा सोचो ही मत भाई, टैक्स से सीधा माइनस कर दो। क्या कर दो, देखो नेक्स्ट पॉइंट आएगा सेवन, टैक्स क्वेश्चन में दिया भाई, टैक्स माइनस कर दोगे तो आपका सीधा फाइनल आंसर आएगा नेट प्रॉफिट। बीच का फॉर्मेट सर ध्यान में देना ही नहीं है भाई, क्यों नहीं देना है? क्योंकि सिंपल सा सेंस एक लगाओ कि जो बचे खर्चा भाई वो देख लो, बचे एक्सपेंसेस को देख लो, टैक्स दिया था टैक्स को यहाँ पे लिख दिया और फाइनल आंसर मिला अपने को नेट प्रॉफिट। कोई देखो बार बार मेंशन बार बार मेंशन कर रहा हूँ भाई, जिनका जिन बच्चों का फॉर्मेट एकदम परफेक्ट है इस टॉपिक के सम को कैसे भी आने दो, किसी भी लेवल का लेके आने दो आपके एग्जामिनर को, फॉर्मेट जिस बच्चे का क्लियर है तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और मैंने बोला था अगर जिस बच्चे का फॉर्मेट क्लियर है तो मैं बोलता हूँ ट्वेंटी मार्क्स इस टॉपिक का, ट्वेंटी मार्क्स आपका ratioanalysis का समझ लो, मतलब फोर्टी मार्क्स का बेनिफिट आपको एग्जाम में देखने मिलेगा। फोर्टी मार्क्स लिख लो। इसलिए फॉर्मेट बहुत अच्छे तरीके से समझना है, कब कितनी डिटेल्स लिखनी है, कब किसके डिटेल्स के अंदर भी डिटेल्स है, वो जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी क्लियरिटी मिलती है। चलिए बात करेंगे भाई अमाउंट यहाँ पे वैल्यू पुटअप करना है, इसको नीचे शिफ्ट कर सकते हैं बिल्कुल। चलिए एक एक अमाउंट लिखना स्टार्ट करते हैं। ट्रेंड में आपको पता है पहले से balancesheet का कॉन्सेप्ट तो करते हुए आए हो ना, क्लियर है कि नहीं? चलो सेल्स कितना देके रखा है भाई, टू फोर्टी अमाउंट लिखो। पहले ईयर का टू फोर्टी है, सेकेंड ईयर का टू एटी एट है, नेक्स्ट ईयर का थ्री ट्वेंटी है। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट कॉस्ट ऑफ सेल्स कितना देके रखा है, कॉस्ट ऑफ सेल्स वन सिक्सटी, इसके सामने लिखो one sixty, one ninety four, two two four, कोई दिक्कत नहीं। ऑफिस एक्सपेंसेस लिखो जरा thirty, thirty six, thirty, thirty six, thirty four. Selling expenses twenty six, twenty eight and thirty, कोई दिक्कत नहीं, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो आ जाएगा माइनस से, टैक्स लास्ट आपका टैक्स दिया है, टैक्स कितना आपका सेवन और आपका है टेन, लास्ट ईयर का है टेन, कोई दिक्कत है? देखो फॉर्मेट से वैल्यू पुटअप किया, अब इसका जो भी प्लस माइनस का कॉन्सेप्ट था ना इसको कर लो और ये क्वेश्चन पहले साइड करो आप, ठीक है। कैलसी उठा लो, ठीक है, क्या काम करना है आपको, कैल्सी, कैल्सी को साइड कर लिया। चलिए स्टार्ट करते हैं, फॉर्मेट देखते हैं जरा। सेल्स में से सीओजीएस माइनस किया, ग्रॉस प्रॉफिट मिला, मतलब ये माइनस करना पड़ेगा, माइनस कर देते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट निकालते हैं। चलो कैल्सी उठा लो भाई, 240 से 160 माइनस लो, 240 से 160 माइनस किया, 40 यहाँ 40 वहाँ 80, 288 से 288 में से माइनस कर दो 194, 194 कर लो, 94 आया। लास्ट आपका 320 से माइनस किया 224, कितना मिला 96। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए। बात करेंगे, देखो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस के अंडर हमारे दो चीजें निकल के आ रही है, operating, uh, office expenses and selling expenses, दोनों को प्लस करना पड़ेगा तभी ये टॉपिक निकल के आएगा। दोनों को प्लस करोगे तब आएगा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, और उसमें से माइनस कर दोगे तो मिलेगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट, एंड लास्ट में उसका भी माइनस करोगे तो मिल जाएगा नेट प्रॉफिट। क्लियर है? चलिए स्टार्ट करते हैं भाई। थर्टी प्लस ट्वेंटी सिक्स कर दो, thirty plus twenty six, three two five five six, fifty six, thirty six twenty eight, eight plus six fourteen हो गया, ये थ्री टू फाइव एक सिक्स हो गया, ये आपका सिक्सटी फोर हो गया। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? राइट चल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट थ्री माइनस फाइव, क्या लिखा है? थ्री माइनस फाइव, थ्री बोले तो जीपी, जीपी में से माइनस कर दो इस एक्सपेंस को, एट्टी माइनस फिफ्टी सिक्स कर दो, एट्टी माइनस फिफ्टी सिक्स किया तो मिला ट्वेंटी फोर, तो ये आपका आंसर आया twenty four. Next ninety four minus sixty four कर लो, थर्टी मिला, नाइन्टी सिक्स माइनस सिक्सटी फोर करो, नाइन्टी सिक्स माइनस सिक्सटी फोर कर लो, कितना मिला थर्टी टू। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होना चाहिए। ट्वेंटी सेवन में से सेवन माइनस कर लो, ट्वेंटी सेवन से सेवन गया सेवनटीन, थर्टी से ट्वेंटी गया, टेन गया ट्वेंटी, थर्टी टू से टेन गया ट्वेंटी टू। मतलब आप देख रहे हो किस तरीके से ये कॉन्सेप्ट चल रहा है। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपका ये बार बार मेंशन कर तो भाई ये फॉर्मेट है। फॉर्मेट अगर लिखने आ गया क्वेश्चन के बेस पे तो ये कैलकुलेशन का काम था, आगे भी वही काम है। और क्वेश्चन को जरा मैं साइड कर लूं इधर, सेवनटीन ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू, यहाँ पे मिस्टेक कहीं हो गई है क्या, एक बार देख लेते हैं जरा।
288, मैं चेक करो, 288 माइनस 194, 94 आया। इसका टोटल करता हूँ, 36 प्लस 36 प्लस 28 कितना है, 64, 64 माइनस 94 कितना है, 30, 30 में से 10 गया 20, राइट है। इसका मतलब यहाँ पे ध्यान रखना आप लोग, ये जो दिया गया ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको आपको क्या करना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा। तो वहाँ पे फाइनल आंसर जो आपका आएगा वो क्लियर है कि नहीं है। तो यहाँ पे ध्यान रखना, थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक दिया है वो आपको सही करना पड़ेगा। जैसे मैं मेंशन कर देता हूँ क्या प्रिंटिंग मिस्टेक दिख रहा है, 64 30 288 194 प्रिंटिंग मिस्टेक यहाँ पे, तो ये इसको आपको सही अरेंज करना पड़ेगा। तो आप लोग देख लेना इसको, अदरवाइज नहीं तो बहुत सारे, और ये मैच भी हो जाएगा आपके एग्जाम में, ध्यान रखना। जैसे ये 17 आया था, ये 17, ये 20 है तो 22 है, तो इस लाइन में आप देखोगे ये थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक है, वो चेंज करना पड़ेगा आपको। 22 है तो 22 है, इसलिए मैंने मेंशन किया कि आपका ये आंसर मैच कर लेना इस तरीके से एग्जाम में। क्लियर है? चलिए अब बात करेंगे परसेंटेज का। परसेंटेज का कॉन्सेप्ट आप पहले जैसे बैलेंस शीट में आपने किया था वैसे ही करना, क्योंकि ये चल रहा है ट्रेंड वाला। तो ट्रेंड में फर्स्ट ईयर को हमेशा, फर्स्ट ईयर को हमेशा क्या लिखा जाता है, हर एक बच्चे को पता होना चाहिए कि सर फर्स्ट ईयर में हमेशा 100 ही लिखा जाता है, हमेशा 100 हर केस में। तो फर्स्ट ईयर वाला तो प्रॉब्लम ही नहीं है भाई, जो लाइन है कंप्लीट कर दो इसको, क्लियर। चलिए अब आगे का कॉन्सेप्ट जो चलेगा देखो कितना बहुत सिंपल सा चलेगा। ट्रेंड में जैसे बैलेंस शीट में किया था ना वैसे ही कॉन्सेप्ट चलने वाला है। कैसे चलेगा जरा देखो इसको। जो सेकंड ईयर, पहले सेकंड ईयर की बात करते हैं, कितना अमाउंट है भाई, 288, डबल जीरो उसमें ऐड कर लो, डिवाइड बाई 240, बेस ईयर से करो 120 आया। कैसे आया जरा बात करते हैं, बहुत सिंपल सा बैलेंस शीट अगर आपने किया प्रैक्टिस तो आपको याद होगा परसेंटेज का। भाई कंपेयर करते हैं, क्योंकि ये जो पहले ईयर रहता है ना उसको हमेशा बेस ईयर दिया जाता है और वो हमेशा 100 ही चलेगा। सेकंड ईयर, तो सेकंड ईयर का यहाँ पे जो भी अमाउंट लिखा वो लिख लिया करो, उसमें डबल जीरो ऐड कर दिया करो। डबल जीरो क्यों ऐड करना सर, मल्टीप्लाई 100 करना है और डिवाइड बाई ये फर्स्ट ईयर से कर दिया करो। जैसे नहीं समझा तो और एग्जाम्पल समझते भाई, 194 है नेक्स्ट ईयर का, इसमें मैंने क्या बोला डबल जीरो ऐड कर दो, divide by first year. First year कितना दिया 60, तो 323.33 आ रहा है, तो उसको आप लिख दो 3.33, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बात करेंगे फिर से। यहाँ पे सॉरी एक मिस्टेक 160 था, मैंने गलती, 19400 डिवाइड बाई 160 आएगा 121.25, 121.25। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं जरा 94, मैंने बोला कैल्सी पे लो 94, उसमें लगा दो डबल जीरो, मतलब जो अमाउंट है डबल जीरो लगाओ, divide by first year, divide by first year 80 किया 117.5, इट मीन्स 117.5। क्लियर है? चलिए आगे शिफ्ट हो जाते हैं भाई, 36 36 डबल जीरो लगाओ, डिवाइड बाय फर्स्ट ईयर अपना 30 आया, कितना है 120, तो 120 लिखो। आगे इसी तरीके से 28 28 डबल जीरो ऐड करो, divide by first year 26 divide by 26 कितना आ रहा है भाई 107.69, 692, तो 107.692 तो 69 ही रहेगा। सिमिलर ही इसी तरीके से फिर से चलना है भाई, six six four double zero add करो, डिवाइड बाय फर्स्ट ईयर 56 किया तो कितना है one one four, one one four point two eight. Clear है? आई होप हर एक बच्चे को समझ में आ रहा होगा, बहुत सिंपल सा कैलकुलेशन है भाई। नेक्स्ट आप 3030 लिखा है, डबल जीरो ऐड करो, डिवाइड बाय मैंने बोला फर्स्ट ईयर 24, कितना आंसर आया 125। चलिए आगे शिफ्ट हो जाते हैं जरा, आगे चलते हैं भाई, 10 डबल जीरो ऐड करो, divide by base year 7, 7 ले लिया, 142.85, 142.857, 857 बोले तो 86। क्लियर? चलिए नेक्स्ट लास्ट आपका जो बचा भाई 20 डबल जीरो ऐड किया, डिवाइड बाय फर्स्ट ईयर का 17, 17 किया, 117.65, 117.647 था तो 65 करना पड़ेगा। क्लियर है कि नहीं? ट्रेंड में क्या करते हैं, जो आपका सबसे पिछला साल दिया रहता है उसको हमेशा बेस ईयर लिया करो 100, और उसी से कंपैरिजन होगा। इससे एक लॉजिक मिलता है, एक हिंट मिलता है भाई सेल्स आपका, अ, 2012 में कितना था 100%, तो कितने इंक्रीमेंट हुआ नेक्स्ट ईयर 20% का, क्योंकि 100 से कितना हो गया 120, तो इसका मतलब 20% का इंक्रीमेंट आपको देखने मिल रहा है। इसी तरीके से देखा जाता है हर एक। अब सेम नेक्स्ट ईयर का आप करोगे, एक से दो एग्जाम्पल देंगे, बाकी आपका होमवर्क ऐड हो जाएगा, सिमिलर ही प्रैक्टिस करना भाई। इस ईयर का ले लो 320, डबल जीरो मैंने बोला ऐड कर दो, डबल जीरो ऐड किया, डिवाइड बाय बेस ईयर जो आपका था 240, 240 से किया तो 133.33 आ रहा है। मतलब सेम वही कॉन्सेप्ट आपका चलेगा, जिस ईयर की आप बात करोगे उस ईयर का अमाउंट ले लो, डबल जीरो ऐड कर दिया करो और डिवाइड बाय बेस ईयर कर दिया करो। और एग्जांपल देखते हैं भाई, 100 है पहले से ही, सॉरी यहाँ पे 224, 224 है, Two two four double zero add करो, divide by one sixty, one sixty कितना आ रहा है, वन फोर्टी, तो यहाँ पे लिखो वन फोर्टी। नेक्स्ट आपका नाइन्टी सिक्स दिया है, double zero divide by eighty, one twenty आ रहा है। अगर आपसे अब पूछा जाए कि अब आगे का कॉन्सेप्ट आप कर सकते हो तो हर एक बच्चे को हो जाना चाहिए। क्या कॉन्सेप्ट कर रहे, सीधी बात बताते भाई, परसेंटेज कैसे निकाला, डिवाइड का कॉन्सेप्ट है, लेकिन डिवाइड करने से पहले भाई डबल जीरो यहां मत लिखना, कैल्सी पे लिखना, नहीं तो बच्चे बोलेंगे सर आप यहां पे गाइड कर रहे हो, ये तो हिंट दे रहे हो भाई आपको। कैल्सी पे थर्टी है तो थर्टी डबल जीरो कर देना, divide by twenty six, sixty four double zero divide by fifty six, और इस तरीके से आपको ये परसेंटेज का कैलकुलेशन करना है। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई कुछ हार्ड लेवल लग रहा है क्या, परसेंटेज का कॉन्सेप्ट आपके लिए पुराना हो गया, बैलेंस शीट में आपने पहले से ही प्रैक्टिस किया वो सब चीज़ें, यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं है, बस ये फॉर्मेट का कॉन्सेप्ट आपके लिए पहला सम था, बेसिक्स हम लेके आए थे। आई होप फॉर एक बच्चे को काफ़ी कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। फिर भी कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन सा फील हो रहा है ना भाई, तो जल्दी से जल्दी से ऐड कर दो, अदरवाइज थोड़े टाइम के बाद नेक्स्ट वीडियो अपलोड होने वाली है, मीन्स अगली क्लास आएगी trendanalysis की incomestatement के ऊपर एक न्यू क्लास लेके आऊंगा, मतलब अगली क्लास। क्लियर है कि नहीं? आई होप फॉर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर। फिर भी डाउट कंफ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो जल्दी से कमेंट में ऐड करो, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अच्छे अच्छे कमेंट ऐड करो जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके। चैनल का लिंक हमारे SYBCom क्लास को शेयर कर दो। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।